Good morning all of you Hindi की कक्षा में आप सभी का स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे अध्याय बीस, दोहा दशक। इसमें हम आज पढ़ेंगे कबीर दास जी द्वारा लिखित कुछ दोहे तथा उनके अर्थ। पहला दोहा है, गुरु गोविंद दोहू खड़े, काके लागू पाए, बलिहारी गुरु आपने गोविंद दियो बताए। तो इस दोहे में कबीरदास जी कहते हैं, यदि गुरु और गोविंद दोनों मेरे सामने खड़े हों तो मुझे किसके चरणों को पहले स्पर्श करना चाहिए? बलिहारी गुरु आपने गोविंद दियो बताए। तो मुझे सबसे पहले अपने गुरु के चरणों को स्पर्श करना चाहिए, क्योंकि गुरु ने ही हमें ईश्वर तक पहुँचने का मार्ग दिखाया है। इसीलिए गुरु का स्थान सर्वश्रेष्ठ है। दूसरा दोहा है, जाति न पूछो साधु की, पूछ लीजिए ज्ञान, मोल करो तलवार का, पड़ा रहने दो म्यान। इस दोहे में कबीरदास जी कहते हैं कि हमें साधु की जाति को नहीं पूछना चाहिए। हमें साधु के अंदर जो ज्ञान है, ज्ञान का भंडार है, उसको जानना चाहिए। जिस प्रकार से तलवार का मोल होता है, म्यान का नहीं, उसी प्रकार से साधु की ज्ञान का मोल होता है, उनकी जाति का नहीं। अगला दोहा है, निंदक नियरे राखिए, आँगन कुटी छवाए, बिन पानी साबुन बिना निर्मल करे सुभाए। इस दोहे में कबीरदास जी कहते हैं कि हमें सदैव अपने आसपास ऐसे लोगों को भी रखना चाहिए, ऐसे लोगों से भी मित्रता बनाए रखनी चाहिए जो हमारी निंदा करते हों, क्योंकि जो लोग हमारी निंदा नहीं करते हैं, जो सिर्फ हमारी तारीफ़ करते हैं, प्रशंसा करते हैं, उनसे हमें यह पता नहीं चलता है अपने बारे में। और निंदक हमारे लिए उसी प्रकार से होते हैं जिस प्रकार से साबुन के बिना मैल को साफ नहीं किया जा सकता, इसी तरह से निंदक के बिना हम अपने आप में सुधार नहीं ला सकते। इसीलिए कबीरदास जी का कहना है, ऐसे व्यक्ति को भी आसपास रखना चाहिए जो आपकी निंदा करे और आपके बारे में बताए। अगला दोहा है, माला तो कर में फिरे, जीव फिरे मुख माही, मनुआ तो चहुदिसी फिरे, यह तो सुमिरन नाही। यदि हाथ में माला फेर रहे हैं और जीभ में ईश्वर का नाम ले रहे हैं, परंतु फिर भी यदि मन आपके वश में नहीं है और वो चारों तरफ अनियंत्रित रूप से भ्रमण कर रहा है, मन में कुछ और चल रहा है, तो इसे हम भगवान का भजन करना यानी इसे इस भगवान का स्मरण करना नहीं कहेंगे।
अगला दोहा है, आछे दिन पाछे गए, हरी से किया न हेत, अब पछताए होत का, जब चिड़िया चुग गई खेत। इस दोहे में कबीरदास जी कहते हैं, जो दिन आते हैं वो दिन बीत भी जाते हैं और समय पर ही सारा कार्य हो जाना चाहिए। और एक बार जब समय हाथ से निकल जाता है तब पछताने के अलावा कुछ नहीं रहता है। बाद में पछताने से कोई फ़ायदा नहीं जब एक बार समय हाथ से निकल जाता है। तो इस पाठ में बस इतना ही। धन्यवाद।